इस वीडियो में हम बात करेंगे Wipro-Wilp के recruitment process के बारे में तो Wipro-Wilp में total आपके दो round होते हैं और दो round में भी एक round के दो parts होते हैं ठीक है तो मैं आपको धंक से समझाता हूँ कैसे है तो Wipro-Wilp मैं सबसे पहले मैं round की बात करता हूँ तो सबसे पहले इसमें दो round होंगे, first होगा आपका aptitude test या जिसको आप online test कह सकते हो, online assessment कुछ भी उसके बाद होगा इसमें business discussion round, ठीक है ये दो round होगे, अब इस business discussion round के अंदर दो round होते हैं, जिसको ये business discussion round बोलते हैं उसके अंदर दो round होगे, वो मैं आपको बताता हूँ, होगा technical interview और होगा HR interview, ठीक है तो कई लोग इसी से confused थे के business discussion round क्या है तो कुछ नहीं है, इसके दो sub-parts है, technical interview और HR interview सबसे पहले हम बात करेंगे aptitude test की, तो पहले eligibility वगरा देख लेते हैं इसके लिए केवल BCA और BSE, केवल ये वाले students allowed हैं, ठीक है आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको 60 months का bond भरना पड़ता है जब आप job में जाते हो, तो इसमें आपको M.Tech की degree भी मिलेगी M.Tech की degree के साथ आप weekends पे आपकी classes लग रही होंगी और weekdays पे आप ऐसा full employee विपरों के लिए काम कर रहे होगे ठीक है, थोड़ा सा आपका workload बढ़ जाता है लेकिन साथ में job के साथ आपको एक M.Tech की degree भी मिल जाती है ये बाद आपको ध्यान में रखनी चाहिए ठीक है तो देखते हैं एपरिट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्य और चौता होता है English Communication English return क्या देता हूं मैं इसको कुछ भी कह दो यार ठीक है इन चारों के बाद में बात करते हैं सबसे पहले तो यह जो तीनों section है इन तीनों में 20 questions आपके आएंगे और आपको 20 मिनिट का टायम में लेगा मतलब हर question के लिए 1 मिनिट यह बात समझ में आ गई maths, English और reasoning तीनों में कितने question होंगे 20 questions और 20 questions को solve करने के लिए 20 minutes तो total number of questions इन तीनों में कितने हुए 60 और जिनको solve करने के लिए कितना time हुआ 60 minutes ठीक है यह बात हमें clearly समझ में आ गई 60 questions 60 minutes ठीक है इन तीनों section में कैसे आप prepare कर सकते हो आप basic aptitude prepare कर सकते हो इतना कुछ ज़्याद कर सकते हो तो आपको यह तीनों prepare करना पड़ेंगे maths, English और reasoning फूर्थ है English return यह भी 20 minutes का होता है लेकिन इसमें एक question आता है और वो एक question अपकर क्या होगा वो एक question होगा आपका essay round ठीक है आपको essay return करने को बोला जाएगा इसमें basically आपकी क्या चीज़ने चेक करी जाती है कि आ आपने essay की summary दी है कि नहीं आपने दो thoughts से सूचा है कि नहीं आपकी grammar सही है कि नहीं आपकी spelling mistake तो नहीं है और कई लोग पूछते है कितने words में लिखना है तो आप try करो कि आप 250 से 300 words की बीच में essay को लिखो ठीक है इतना आपका लगबग average count होना चाहिए words का तो यह होता है first round जो आप इसको clear कर लेते हो फिर आता है आपका tag interview okay I think इतना आपको clear होगा tag interview में क्या होता है tag interview जो आपको चालू होगा तो यह काफी difficult round नहीं है first round अगर आपका clear हो गया तो यह दोनों interview काफी easy है tag interview में आपके resume based पे ही question पूछे जाएंगे आपकी resume में जो भी लिखा है उससे संब्सक्राइब आपसे question पूछे जाएंगे जो भी आपके resume में है latest technologies की उपर आपसे question पूछे जा सकते है जैसे के cloud क्या होता है ml क्या होती है AI क्या होता है ॥ीक है iql क्या होती है database क्या होता है और मतलब कोई अगर क्यी नई technology निकल रहे है तो आप थोड़ा थोड़ा ठोड़ा सा पढके जाएं कि Eye क्लाओ क्या होता है कैसे know होता है ML क्या होती है AI क्या होती है और robotics क्या होती है sensors क्या होते हैं थोड़ा बहुत आप networking पढ़के जाए उसके बाद ज्यादा कुछ depend नहीं करता अगर आपने कोई programming language लिखी है तो से OOPS के questions पूछे जा सकते हैं और core CS के subject पढ़के आप सकते हैं जैसे कि अगर आपने resume में लिखे हैं तो DBMS हो गया और OS हो गया यह सब बागी आपसे question भी पूछे जाएंगे किवल resume based ही होंगे जो भी आपने लिखा है अगर आपने कोई project वागरा mention किया है तो उसके ऊपर आपसे questions पूछे जाएंगे technical interview में इतने ही होता है puzzles अगर आप पढ़के जा सकते हैं आपसे puzzles के questions पूछे जा सकते हैं guestimate के questions पूछे जा सकते हैं तो यह होता है total tech interview में फिर आता HR interview HR interview में normal HR के question behavior वाले questions पूछे जाते हैं जिसके लिए description में एक video होगी उस video में एक PDF attached है जिसमें सारे के सारे questions with answers दिये हुए है for HR interview तो आप उस PDF को जाके download कर देना इसकी link description में है तो HR interview को जब हम clear कर लेते हैं तो यह पूरी process complete हो जाती है उसके बाद हमें LOI मिल जाता है अगर हमारा interview बगरा सही होता है LOI means letter of intent मिल जाता है और selection हो जाता है So this is all about the process of Wipro will thank you